बच्चों की बर्थडे पार्टी हो या फिर Christmas पार्टी, cake या muffins तो हम अक्सर बनाते हैं। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ eggless muffins की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है और जब आप इसे बना के अपने बच्चों को देंगे तो वो एकदम खुश हो जाएंगे।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
vanilla muffins या cupcake बनाने के लिए एक बोल में हम आधा cup मैदा ले लेंगे। तो मैदे को पहले ऐसे छन्नी में डाल दें और इसके साथ हम डाल देंगे तीन बड़े चम्मच milk powder. Milk powder से cake का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। आधी छोटी चम्मच हम Baking powder और एक चौथाई छोटा चम्मच Baking soda डाल देंगे। हम इन सबको एक साथ छान लेंगे। तो मैं इसमें Condensed milk का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप Condensed milk नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं तो जितना आपने मैदा लिया उतना ही क्वांटिटी पिसा हुआ चीनी ले लें और उसे भी इसके साथ छान लें। तो ये हमारा ड्राई Ingredients बन के तैयार हो गया है। इसे हम अलग रख देंगे और एक दूसरे बोल में हम ले लेंगे एक चौथाई cup Condensed milk. अगर आप पिसा हुआ चीनी इस्तेमाल करें तो आधा cup पिसा हुआ चीनी इस्तेमाल करें, Condensed milk उससे थोड़ा सा कम। फिर हम इसमें तीन बड़े चम्मच मेल्टेड ghee या बटर डाल देंगे और इसके साथ हम इसमें आधी छोटी चम्मच Vanilla essence डाल देंगे। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएगी हम इसमें डाल देंगे दूध। तो यहाँ पे वन फोर्थ cup यानी एक चौथाई cup मैंने दूध लिया है। तो पहले यहाँ पे आधा दूध यहाँ पे डाल दें और इसके बाद आधा दूध जो है वो हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। दूध डालने के बाद इसे ऐसे मिला दें। आप चाहिए तो हैंड मिक्सर या फिर विस्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम इन दोनों को मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे ये मैदा जो हमने छान के रखा था Baking powder और सोडा के साथ, उसके साथ ही मिक्सचर जो है वो मिक्स कर देंगे। ध्यान रहे ये प्रोसेस आपको फटाफट करना है क्योंकि सोडा और Baking powder जो है वो एक्टिव हो जाएगा। तो अगर आप इसे ज़्यादा मिक्स करेंगे या ज़्यादा देर तक बाहर रखेंगे तो cake जो है वो आपका फूलेगा नहीं। तो यहाँ पे ये जो बचा हुआ दूध है वो डाल के इसे मिक्स कर देती हूँ मैं। अगर आपको लग रहा है कि दूध कम है तो आप थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं या फिर दूध की जगह आप पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो आप हिसाब से बनाएं, मतलब बहुत ज़्यादा दूध या पानी नहीं मिलाएं। तो ये हमारा बैटर बन के रेडी हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे Tutti frutti. अगर आपके पास Tutti frutti नहीं है तो आप बारीक कटा हुआ ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। और अगर आपको ये muffins चॉकलेट फ्लेवर बनाना है तो इसमें चार बड़े चम्मच कोकोआ पाउडर डाल दें और लास्ट में गार्निशिंग में चॉको चिप्स डाल दें। तो यहाँ पे इन सबको अच्छे से मिला दिया मैंने। तो ये हमारा बैटर जो है वो रेडी है। अब हम इसे डाल देंगे मोल्ड में। तो यहाँ पे ये cupcake का जो मोल्ड आता है ना, इसमें ये पेपर कप्स रख दें। इसे ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं होती है, बस आप इसे ऐसे ही रख के और इसके ऊपर हम क्या करेंगे कि ये बैटर डाल देंगे। बैटर डालते वक्त आपको ध्यान रखना है कि मोल्ड को आधा ही भरना है। अगर आप ज़्यादा बैटर डाल देंगे तो cake जो है वो फूल के बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पे जब भी आप cupcake या मफिन बनाएं तो बैटर को आधा ही भरें या फिर कोशिश करें कि आधे से भी थोड़ा कम डाल दें। गार्निश के लिए हम थोड़ा सा Tutti frutti और डाल देंगे। तो यहाँ पे सबके ऊपर Tutti frutti डाल दें अपने मनपसंद के हिसाब से। अब हम इसे अवन में रख देंगे बेक होने के लिए। तो मैं यहाँ पे अवन में इसे बेक कर रही हूँ। तो 180 डिग्री पे आप इसे 20 मिनट के लिए बेक करें। अवन को मैंने पहले से प्रीहीट करके रखा है। अगर आप इसे कुकर या कढ़ाई में बेक करना चाहते हैं तो सेम टाइम मेंटेन करें और गैस का फ्लेम मीडियम रखें। तो ये हमारे muffins जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए एकदम परफेक्टली बेक हुआ है। देख सकते हैं कितने अच्छे से एकदम स्पंजी दिख रहा है ऊपर से, और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है।
तो ये हमारा सुपर टेस्टी vanilla muffins जो है वो बनके तैयार हो गया है। आप इसे बच्चों के बर्थडे पार्टी में बनाएं या फिर Christmas पार्टी में, सबके लिए एकदम परफेक्ट है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये muffins की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। और यहाँ पे ना मैं आपको एक muffins तोड़ के भी दिखाती हूँ कि इसके अंदर का टेक्सचर कैसा है। तो दिखने में ये जितना कलरफुल लगता है, खाने में उतना ही सॉफ्ट और ऐसे स्पंजी है। तो यहाँ पे ये देखिए, ये muffins दो से तीन दिन तक ख़राब नहीं होते हैं। आप इसे बेक करके ऐसे रख सकते हैं। ये देखिए, है ना एकदम परफेक्ट सॉफ्ट और स्पंजी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।